Hi friends, welcome back to Education India. दोस्तों, किसान कर्जमाफी योजना को लेकर राहुल गांधी के दो बड़े ऐलान सामने आए हैं। उसमें से राहुल गांधी ने यह बात बताया है कि हम आपका एक भी वादा नहीं भूले हैं, हम पूरी तरह से आपके साथ हैं। इस प्रकार से किसानों को आश्वासन देते हुए दो बड़े ऐलान किए गए हैं। तो इनकी पूरी जानकारी दी जाएगी और आप इसको जानकर बहुत ज़्यादा खुश भी होने वाले हैं, क्योंकि राहुल गांधी के ये जो बड़े बयान आए हैं वह दोनों ऐलान किसान की ऋण माफी यानी कर्जा माफी को लेकर आए हैं। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो पे बने रहिए लास्ट तक। और दोस्तों, उससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए और पास ही में आ रहे होंगे एक घंटे का निशान, उसे भी आप ज़रूर दबा दीजिए ताकि आपको कर्ज माफ़ी योजना की जानकारी सबसे पहले देखने को मिल सके। तो चलिए अब बताते हैं आपको किसान कर्ज माफ़ी योजना को लेकर जो बड़े बयान आए हैं राहुल गांधी की तरफ से। तो राहुल गांधी की तरफ से जो बड़े बयान है उसमें उन्होंने बताया है कि अभी हम आपके साथ खड़े हैं और हम पीएम मोदी के खिलाफ जाएंगे और आपका कर्ज माफ करवा कर ही रहेंगे। इस प्रकार से राहुल गांधी का बड़ा बयान आया है। अब दोस्तों आपको पूरी जानकारी दे देते हैं अभी हम। दोस्तों यहाँ पर नीरव मोदी पर निशाना साधते नजर आए राहुल गांधी। उन्होंने कहा कि राहुल गांधी ने जो मोदी जी को कहा कि आप किसान का ऋण माफ नहीं करते और बड़े-बड़े जो होते हैं ठगबाज उनका कर्ज माफ कर देते हैं। उन्होंने नाम भी बताया कि मेहुल चौकसी, नीरव मोदी और बड़े-बड़े जो नेता होते हैं जो गरीबों का पैसा खाते हैं उनका तो आप कर्ज माफ करते, लेकिन जो गरीब खुद कमा कर रोटी खाता उसका आप एक रुपया भी कर्ज माफ नहीं करते। तो इस प्रकार की बातें करके राहुल गांधी ने एक बहुत ही बड़ा निशाना साधा है। और इसके अलावा उन्होंने बताया कि न्याय को गरीबी पर सर्जिकल स्ट्राइक यानी कि न्याय योजना जो कि बहत्तर हज़ार रुपये की जो योजना है उसको गरीबी पर सर्जिकल स्ट्राइक कहा और उसको किसानों के लिए और बेरोजगारों के लिए और मजदूरों के लिए एक बहुत ही अच्छी योजना बताया। तो अभी बताते हैं आपको पूरी जानकारी राहुल गांधी के दो बड़े ऐलानों की। तो कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने शनिवार को कहा कि जब नरेंद्र मोदी सरकार नीरव मोदी और मेहुल चौकसी जैसे कारोबारियों को पैसा देने का कोई मलाल नहीं है और ऐसे में भाजपा को उनकी पार्टी के चुनावी वादे न्यूनतम आय योजना की व्यवहार्यता पर कोई सवाल नहीं उठाना चाहिए। उत्तराखंड में 11 अप्रैल को 5 लोकसभा सीटों के लिए होने जा रहे चुनाव के लिए अपने उम्मीदवारों के समर्थन में अल्मोड़ा, श्रीनगर और हरिद्वार में रैलियों को संबोधित करते हुए राहुल गांधी ने कहा कि उस वक्त एक पल भी हमने नहीं सोचा था जब उनका पैसा आ, जो है मोदी जी ने नीरव मोदी कहा जो मेहुल चौकसी और अनिल अंबानी जैसे को देने के लिए दे दिया। और कांग्रेस अध्यक्ष ने कहा कि और जब गरीबों को आई समर्थन के तौर पर कुछ पैसे देने की बात आई तो राहुल गांधी यह कह रहे हैं कि जो मोदी जी है वह कह रहे हैं कि हमारी हिस्ट्री में ऐसा कोई योजना है ही नहीं। इस प्रकार से निशाना साधते नजर आए राहुल गांधी। तो ये एक बहुत ही बड़ा ऐलान आया है, बड़ी घोषणा है, यहाँ पर हमला कहा जा सकता है और जो करारे जवाब दिया गया है एक तरह से मोदी सरकार को कि आपके पाँच साल किसानों के लिए, मजदूरों के लिए, बेरोजगारों के लिए व्यर्थ गए हैं। और उन्होंने कहा कि मैंने आर्थिक विशेषज्ञों से विचार विमर्श किया है और उन्होंने कहा है कि यह अर्थव्यवस्था को पटरी से उतारे बगैर व्यवहार कर रहे हैं, यानी कि जो ये योजना है वह अर्थव्यवस्था जो अर्थव्यवस्था को उससे पटरी से उतारे बगैर, यानी कि जो न्याय योजना है वह एक तरह से पटरी से उतारे बगैर ही अर्थव्यवस्था को बहुत अच्छी तरीके से संभालेगी और अर्थव्यवस्था को मजबूत करेगी। राहुल ने एक और दावा किया कि कांग्रेस के चुनावी घोषणा पत्र में गरीबों के लिए की गई न्याय योजना यानी गरीबी जो योजना है पर एक सर्जिकल स्ट्राइक होगी, जबकि इस अर्थव्यवस्था पर भी कोई बोझ नहीं पड़ेगा। उन्होंने श्रीनगर में रैली को संबोधित करते हुए कहा कि इस योजना को घोषणा पत्र का हिस्सा बनाने से पहले मैंने पी चिदम्बरम और पूर्व जो मनमोहन सिंह से सलाह भी ली थी कि अर्थव्यवस्था को पटरी से उतारे बगैर गरीबों को पैसे कैसे दिए जाएं, और फिर उन्होंने बहत्तर हज़ार रुपये सलाह देने का मुझे सुझाव दिया। यह राशि हर साल सबसे गरीब किसानों को, सबसे गरीब मजदूरों को, सबसे गरीब गरीब श्रमिक को, बेरोजगारों को बीस फीसदी लोगों के बैंक खातों में दी जाएगी। यानी जो भारत के सौ फीसदी गरीब लोग हैं उनमें से बीस फीसदी ऐसे किसान, ऐसे मजदूर वर्ग होंगे जिनको यहाँ पर बहत्तर हज़ार रुपये यानी प्रति महीना छः हज़ार की मोटी रकम दी जाएगी न्याय योजना। इसके अलावा दोस्तों हम बता दें आपको तो कर्ज माफी पर एक बहुत ही बड़ा खुशखबरी करने वाला, आपके लिए झूमने वाला, बहुत ही बड़ा किसानों के लिए, पूरे देश के किसान के लिए ऐलान आ चुका है। दोस्तों फाइनल हो चुकी है कर्ज माफी, इसमें कोई संदेह नहीं। दोस्तों उन्होंने बताया कि हमारी तरफ से पूरी तरह से फाइनल। तो यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हैं कि राहुल ने किसानों का कर्ज माफ करने के अलावा किसानों के लिए एक अलग बेच बजट पेश करने की बात कही है। दोस्तों उन्होंने बताया कि हर एक किसान के लिए अलग से बेच बजट पेश किया जाएगा। तो यहाँ पे लिखा है कि राहुल ने किसानों का कर्ज माफ करने के अलावा, यानी दोस्तों किसानों का तो कर्ज माफ किया ही जाएगा, ये तो घोषणा पत्र में वादा एडजस्ट हो चुका है, क्योंकि राहुल ने जिस प्रकार से कहा है इससे यह लगता है कि कर्ज माफी जल्द से जल्द, यदि राहुल जी को जीत जाते हैं और यहाँ पर गद्दी पर बैठते हैं भारत की, तो राहुल जी यानी राहुल गांधी पक्का कर्ज माफी करेंगे। और दोस्तों इसके अलावा राहुल जी ने यानी कि राहुल गांधी ने यह कहा है कि हम अधिक से अधिक किसानों की मांग को स्वीकार करेंगे और उनके लिए अलग से अलग कानून बनाएंगे, उनके लिए जो भी नीतियाँ उनका खंडन करेंगे और अलग से ऐसी नीतियाँ बनाएंगे जो कि किसानों के लिए काफ़ी अच्छा हो और अर्थव्यवस्था में भी किसान का हिस्सा बढ़ाए। तो ऐसी ऐसी नीतियां बनाने की राहुल गांधी की तरफ से बात आई, जो कि बजट यानी कि एक बहुत ही अहम बजट, किसान बजट पारित किया जाएगा, जिसमें ये योजना एडजस्ट की जाएगी और शामिल की जाएगी और एक अलग बजट में ऐसे ऐसे लाभ किसानों को दिए जाएंगे। अब दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर आपके लिए राहुल गांधी की तरफ से किस प्रकार से वादा, किस प्रकार से आपके लिए खबर आई है और बड़े ऐलान आए हैं। तो राहुल गांधी ने वादा किया है कि हम किसान को सत्ता में आने पर एकीकृत बनाएंगे और उनकी व्यवस्था को सरल बनाएंगे। उन्होंने कहा कि कांग्रेस के चुनाव घोषणा पत्र में स्पष्ट रूप से कहा गया है कि ऋणों की अदायगी नहीं करने पर किसानों को जेल नहीं भेजा जाएगा। उन्होंने कहा कि यदि मेहुल चौकसी, नीरव मोदी जेल नहीं भेजे जा रहे तो फिर किसानों को जेल क्यों भेजा जा रहा है, क्यों भेजा जा रहा है किसानों को? हम ऐसा न्याय बनाएंगे, हम आपके लिए ऐसी योजना लाएंगे और किसानों का अलग से कमेटी बनाएंगे जिसमें किसानों का एक अलग से ही मामला सामने आएगा और वहीं पर जैसे लोक अदालत होती है उसी अदा उसी प्रकार किसान की एक अलग से अदालत बनाई जाएगी और वहीं पर किसानों के वकील वगैरह होंगे और वहीं पर किसानों का मामला सुना जाएगा और किसान के लिए वहीं पर आपसी निपटारा होगा। तो ये इस प्रकार से किसान के लिए एक अलग से कमेटी बनाने की बात आई, एक अलग से अदालत बनाने की बात आई, इसका नाम भी रख दिया गया है किसान अदालत। तो बड़ी बड़ी खबर है आपके लिए आ चुकी है, दो बड़े ऐलान, किसान अदालत, दूसरा कर्ज माफी को लेकर। कर्ज माफी को लेकर फाइनल हो चुका है यहाँ पर आपके लिए, यहाँ पर हुआ है कर्ज माफी को लेकर कांग्रेस का बड़ा तीर। कांग्रेस ने कहा कर्ज माफी है पूरी तरह से फाइनल, इसके अलावा विकल्प ढूंढे जा रहे हैं जिन पर बजट में होगी बड़ी बात, बजट पारित पारित किया जाएगा जब किसानों को एक और बड़ी से बड़ी राहतें मिलेगी और किसान उस वक्त समझेगा अपनी अहमियत। तो इस प्रकार से राहुल गांधी का यह बड़ा बयान, उन्होंने कहा कि हम आपको नहीं भूले हैं, हमें आप अभी भी याद हैं। तो इस प्रकार अन्नदाताओं को संबोधित करते हुए, किसान को संबोधित करते हुए बड़े वादे किए गए हैं, बड़े ऐलान किए गए हैं और यहाँ पर कुछ उदाहरण भी दिए गए हैं कि आपको जो फौजदारी मामले, दीवानी मामले होते हैं उनमें हमको जो है क्यों हमारे आप पर जो है राहुल गांधी ने कहा कि आपको मेहुल चौकसी, राहुल जो मेहुल चौकसी है, नीरव मोदी, उनसे भी बदतर यानी कि उनसे भी कम क्यों समझा जाता है मोदी सरकार के द्वारा। वह तो भागते रहते हैं, वह कभी जेल में नहीं जाते और किसान उनसे भी नीचे और उनको जेल में भेज दिया जाता है। तो अब आपके साथ में ऐसा नहीं होगा, आप यदि कर्ज लेते हैं तो आपको जेल नहीं भेजा जाएंगे। तो इस प्रकार से किसानों के लिए बड़ी बात, यदि आप कर्ज लेते हैं, कर्ज में डूबते हैं तो भी आप पर केस नहीं, तो भी आप जेल नहीं जाएंगे। तो इस प्रकार से ये बड़ी बात आई है आपके लिए किसान कर्ज माफी के साथ, लोक अदालत के साथ यहाँ पर आपके लिए एक अलग से फैसला आ चुका है। तो बड़ी बात किसान के लिए आई है। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही था, आपके लिए यही थी ताज़ा अपडेट, ताज़ा जानकारी किसान कर्ज माफी योजना को लेकर राहुल गांधी के दो बड़े ऐलान, दो बड़े बयान। दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही था, आपके लिए यही थी ताज़ा जानकारी राहुल गांधी की तरफ से।
और दोस्तों इसके अलावा एक और बड़ी आपके लिए खबर है जिसमें राहुल गांधी का जो मोमेंट रहा वह इंटरेस्टिंग रहा। दोस्तों इस पल को काफ़ी ज़्यादा जो है एक तरह से कहें तो वहाँ पर बैठी सभा ने एंजॉय किया। क्यों किया, आनंद क्यों लिया, देखिए इस सवाल का। तो उत्तराखंड में राहुल गांधी ने भीड़ से पूछा मोदी से, यानी कि भीड़ से पूछा गया कि मोदी जी ने कुछ आपके लिए किया, तो यहाँ पर उस समय भीड़ ने बोला, यानी कि जो सभा थी उन्होंने बोला कि नहीं नहीं नहीं, कुछ नहीं किया मोदी सरकार ने। तो ये एक बहुत ही बड़ा सवाल पूछा गया था राहुल गांधी का उत्तराखंड के राज्य में, उत्तराखंड की सभा से, उत्तराखंड की भीड़ से, उत्तराखंड में बैठे लोगों से। तो इस प्रकार का ये बड़ा यहाँ पे सवाल था मोदी सरकार को लेकर कि मोदी जी ने कुछ किया है आपके लिए पाँच सालों में, उत्तराखंड में कैसा विकास, कैसे हुई है ये योजनाएं चालू। तो इस प्रकार का सवाल पूछा गया जनता से, तो जनता ने कहा कोई कुछ नहीं हुआ है हमारे उत्तराखंड राज्य में, हमारे लिए विकास बिल्कुल नहीं हुआ। तो इस प्रकार से एक ये बड़ा सवाल पूछा गया था उत्तराखंड की सभा से। दोस्तों ये थी आज की लेटेस्ट अपडेट, आपके लिए बड़ी जानकारी किसान कर्ज माफी, किसान ऋण माफी योजना को लेकर। दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही था। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और दोस्तों इस वीडियो को आप अधिक से अधिक जितना हो सके शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आपको एक तीर का निशान दिख रहा होगा, वहां पर क्लिक करिए और कॉपी लिंक आप पेस्ट करिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही था। एक बार फिर से आपको कह देता हूं कि इस वीडियो को शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो दोस्तों इस वीडियो को इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।